नमस्कार। देखिए, जीवन को स्वस्थ जीने के लिए एक चीज़ की महती आवश्यकता होती है, वो होती है साउंड स्लीप, यानी गहरी निद्रा। अब गहरी नींद अगर जिस व्यक्ति को नहीं आए तो ये मान के चलिए कि शरीर में स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं होना स्वाभाविक है। अब इसके लिए अगर विचार करें, अन्य सब क्रियाएं तो हमें चाहिए ही चाहिए, जैसे भोजन सही समय पे, सही भोजन, व्याधि युक्त शरीर ना हो, ऐसी सब चीज़ें तो हैं, लेकिन सोने के लिए, सही सोने के लिए हमारे सोने का तरीका और सोने की दिशा बहुत प्रभावित करती है। ये मैं अनुभव की बात ही कह रहा हूँ आपको। हमारे मुख्य रूप से चार दिशाएं मानी जाती हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। इन चारों दिशाओं में किधर तो हमें सिर करके सोना चाहिए, किधर पैर करके सोना चाहिए, ये थोड़ा सा हमें अगर ध्यान हो तो हमारा ये मान के चलिए कि शरीर स्वस्थ रहेगा, नींद बढ़िया आएगी। और जो नींद हमें सुषुम्ना नाड़ी की ओर लेकर जाती है, देखिए हमारा जो दिमाग का मध्य भाग है जिसको मिड ब्रेन कहते हैं, पीनियल ग्लैंड कहते हैं, या तो दाहिना या बायां सक्रिय होता रहता है, और जब वो दोनों दाएं और बाएं सक्रिय होकर संतुलित होकर बीच में आ जाते हैं तो वो संतुलित अवस्था गहरी निद्रा की अवस्था होती है। वहाँ आने के लिए हमें अन्य डिस्टर्बेंस से दूर होना ज़रूरी है। जैसे तनाव हो गया तो नींद नहीं आएगी, हमारा तनाव का जो पोर्शन है वो सक्रिय रहेगा। हम खुश हो गए तो नींद नहीं आएगी, हमारी खुशी का पोर्शन सक्रिय रहेगा। इन दोनों की साम्य अवस्था वो हमें नींद लाती है। अब उस साम्य अवस्था को लाने के लिए जो एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है वो करता है हमारे सोने का तरीका। अब तरीके में क्या है, आप देखिए, जब हम खड़े रहते हैं, ऐसे रहते हैं, तो हमारे हार्ट को ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। जैसे आपने देखा होगा चढ़ाई पर जब गाड़ी चढ़ती है तो उसके गियर जो है वो चौथे गियर से हमें दूसरे गियर में आना पड़ता है और गाड़ी के एक्सीलेटर को ज़्यादा दबाना पड़ता है, तो गाड़ी उस चढ़ाई पर उसी स्पीड से बढ़ती है जिस स्पीड से हम लगातार आ रहे थे। वही स्पीड और वही एक्सीलेटर अगर हम हमने प्लेन सड़क पे लगा दिया तो क्या होगा, गाड़ी की स्पीड बहुत खतरनाक बढ़ जाएगी और एक्सीडेंट होने के योग रहेंगे। ऐसा ही हमारे शरीर में, जब हमारा शरीर खड़ा रहता है तो हमारे हार्ट को ऊपर तक ब्लड पहुंचाने के लिए ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है और हमारा ब्लड जो है वो गुरुत्वाकर्षण के विपरीत अवस्था में चढ़ते चढ़ते माइंड तक चढ़ता है। इसका मतलब जोर ज़्यादा लग रहा है। लेकिन शरीर में आप देखिए ऑटोमेटिक मशीन है, तो जैसे ही हमारा शरीर सीधा होता है वैसे ही ब्लड की गति हार्ट ऑटोमेटिक तरीके से धीमी कर देता है। अगर उसी स्पीड से, जैसे हम खड़े हैं उसी स्पीड से अगर ब्लड को वो फेंके हार्ट, तो आप सोचिए यहाँ से हार्ट ने अगर फेंका और उसी स्पीड से फेंका तो यहाँ की ब्रेन हेमरेज होने का डर रहता है, ये ब्रेन हेमरेज हो सकती है। तो शरीर हमारा इसी बैलेंस को मेंटेन करता रहता है। अब क्या है, अब अगर हमने शरीर को बैलेंस नहीं किया। जैसे इसीलिए मना किया जाता है कि तकिया लगाकर ऐसे बीच की इस इस तरीके से कभी नहीं सोना चाहिए। ऐसे ऐसे सोए तो माइंड हमारा कंफ्यूजन में रहता है कि ब्लड को स्पीड से भेजना है या धीमी गति से भेजना है। तो आप देखेंगे अगर हम इस तरीके से सोते हैं, बच्चा अगर ऐसे पढ़ ऐसे बैठ के पढ़ता है तो उसको नींद आ जाती है, वो उसका कंसंट्रेशन नहीं बन पाता, हार्ट कंफ्यूज में आ जाता है कि इस बंदे को सुलाना है या जागृत रखना है। ये कंफ्यूजन हमारे शरीर, हमारे मस्तिष्क में हो जाता है। अब क्या करना है, एक तो जब भी पढ़ने बैठना हो, देखिए दुनिया में दो ही दो ही बातें होती, या तो हाँ या ना। पढ़ना है तो ऐसे कमर सीधी करके सीधा करके बैठना, इससे क्या होगा, माइंड जागृत रहेगा। और अगर सोना है तो सीधा सोना ही है, फिर उसके बाद में आप सोए सोए नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि उस समय माइंड में ब्लड जो है वो नहीं होता है, हार्ट जो है वो बहुत धीमी गति से ब्लड को भेजता है। आपने देखा होगा कई लोग सोते हैं तब पाँव ठंडे हो जाते हैं, सोते हैं तब हाथ ठंडे हो जाते हैं, सोते हैं जब पैरों में सरसराहट शुरू हो जाती है। ये इसी कारण है कि जब खड़े हैं तब तो ब्लड का प्रेशर है पूरा, और जब सो गए तो ब्लड का प्रेशर हो गया मंदा, मंद गति का हो गया। अब इस विषय पर चर्चा करते हैं कि सोना किस दिशा में चाहिए, नींद कैसे अच्छी आती है। हमारा ये जो हिस्सा है, जो सिर है, ये हमारे शरीर का नॉर्थ पोल है। पाँव जो है वो साउथ पोल है, यानी दक्षिण हिस्सा जमीन है, जमीन की तरफ पैर है, और उत्तरी हिस्सा हमारे सिर सिर का जो ऊपरी भाग है ये उत्तरी हिस्सा है। जैसे ग्लोब में आप देखेंगे पृथ्वी का ग्लोब होता है, ऊपर उत्तरी ध्रुव है, नीचे दक्षिणी ध्रुव है। सेम उसी हिसाब से यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे, जैसा पिंड है वैसा ही ब्रह्मांड है, उसी ब्रह्मांड की सेम जो आकृति है वो हमारे पिंड में है। अब पृथ्वी पिंड है, उसमें ऊपर नॉर्थ पोल है, नॉर्थ पोल से चुंबकीय तरंगे नॉर्थ की ओर जाती है, तो आप सोचिए नॉर्थ पोल से जो चुंबकीय तरंगे आएंगी वो नॉर्थ के साथ कभी भी मेल नहीं खाएंगी, वो हमेशा टकराहट करेगी। इस चुंबक को आपने देखा, छोटा सा उदाहरण ले लीजिए, नॉर्थ नॉर्थ चुंबक का कभी चिपकेगा नहीं, नॉर्थ और साउथ को लेंगे तो चिपक जाएगा। सेम वही सिस्टम। हमें क्या करना, रात को आप उत्तर की ओर सिर करके सोते हैं, हमारा नॉर्थ पोल है, पृथ्वी का नॉर्थ पोल, चुंबकीय तरंगे रातों रात, ये रात भर जो है ये चुंबक आपस में इस तरीके से प्रतिकर्षित रहेंगी, ऐसे दूर भागेंगी। तो हमारे माइंड में जो साउंड स्लीप का सेंटर पॉइंट आने वाला होता है, उस समय वो जो ब्लड के अंदर आयरन, जो हमारे रक्त में आयरन होता है, लोह तत्व होता है, वो उस चुंबक को, हमारे शरीर में भी चुंबकीय तरंगे बनती है, वो प्रतिकर्षित करती है और पूरी रात हमें नींद नहीं आती, हम करवटें बदलते हैं और हमें ऐसे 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 शरीर में एक असामान्य सी, असहज सी स्थिति हो जाती है।
अगर हम लगातार एक साल, दो साल, तीन साल उत्तर की ओर सिर करके सोए तो आप मान के चलिएगा मानसिक और शारीरिक व्याधि शरीर में प्रवेश करेगी ही करेगी, क्योंकि एक तो साउंड स्लीप नहीं आई और दूसरी शरीर में वो जो रात को पूरी रात प्रतिकर्षित हो रहा है वो चुंबकीय तरंगें हमारे शरीर में व्याधियों को बढ़ाएगी। अब जो व्यक्ति मृत्यु हो जाती है, जिस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, आप देखेंगे शास्त्रार्थ परंपरागत तरीके से उनका सिर उत्तर की ओर रखा जाता है। इसका कारण क्या है? उत्तर की ओर सिर रखने का कारण यह है कि जीव में जीव जीवत्व तो खत्म हो गया, लेकिन फिर भी अगर किसी अंग में जीवत्व जीवित है तो उत्तर दिशा की ओर सिर कर दीजिए, वो जीवत्व भी खत्म हो जाएगा, वो पूर्णतः जीव से मुक्त हो जाएगा, पूर्णतः मृत घोषित हो जाएगा। इसलिए उत्तर की ओर सिर करके सोते हैं, रखते हैं जब शव होता है। व्यक्ति को, जीवित व्यक्ति को बेस्ट कौन सा है, किधर सिर करना चाहिए? दक्षिण दिशा सबसे बेस्ट है। दक्षिण दिशा बेस्ट क्यों है? दक्षिण दिशा इसलिए बेस्ट है कि हमारा उत्तर नॉर्थ पोल और इधर है साउथ पोल, तो दक्षिण और उत्तर आपस में एक दूसरे की ओर आकर्षित होंगे। आकर्षित होंगे तो जो चुंबकीय तरंगें बनी वो हमारे शरीर में से प्रवेशित होकर किसी प्रकार की टकराहट नहीं रहेगी और एक दूसरे में समाहित हो जाएगी। जैसे ये अंगुलियां अगर ऐसे सामने सामने भिड़े तो ये टकराहट है, और ये ही एक दूसरे के सेट हो जाएं तो ये सेट हो गई, तो ये ताकत बन गई। ऐसा ही नींद के लिए हमें दक्षिण दिशा में सिर करके सोना चाहिए। इससे निद्रा अच्छी आती है, कम समय में अधिक नींद हो जाएगी, बढ़िया नींद आएगी। अगर आप शरीर से स्वस्थ महसूस नहीं कर रहे हैं तो सबसे पहला आप अपना सोने का तरीका देख लीजिए, आपका सिर किस साइड में है। ये तो दो दिशाओं की बात हुई। तीसरी बात हुई पूर्व दिशा की ओर सिर करके क्या सो सकते हैं या नहीं। पूर्व की ओर सिर करके सो सकते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा गाड़ी जब होती है, गाड़ी को देखिए आप, गाड़ी का आगे का हिस्सा हमेशा नीचा रहता है। अगर गाड़ी के आगे का हिस्सा नीचा रहेगा तो उसका संतुलन अच्छा होगा, वो गाड़ी अच्छी चलेगी, वो गाड़ी की स्पीड अच्छी बनेगी। ऐसे ही हमारी पृथ्वी जो है पूर्व की ओर घूमती हुई ऐसे चलती है, ऐसे सूरज सामने निकलता है, पृथ्वी ऐसे घूमती है, ऐसे इस तरीके से। तो इधर पूर्व हो गया, यानी पूर्व नीचा हो गया, पूर्व हमेशा नीचे की ओर जा रहा है। तो अगर हमारा सिर नीचे की ओर हुआ, पंजे ऊपर की ओर हुए, ऐसे नहीं पता चलेगा, ऐसे तो बैलेंस लगेगा हमें, लेकिन पृथ्वी तो पूरी जब जा रही है तो हमारा सिर नीचे की ओर हो गया। तो ये सिर जब नीचे की ओर होगा तो ब्लड का सर्कुलेशन हमारे सिर की ओर आएगा, तो हमें सिर की ताकत बनेगी, ब्लड का सर्कुलेशन बहुत हल्के तरीके से लंबे समय तक सोएंगे तो सिर में ब्लड का सर्कुलेशन पहुंच जाएगा। और ये तरीका हमारा सोने का बेस्ट रहता है। जैसे ही सूर्य सूर्योदय होता है उस समय की रश्मियां हमारे सिर की ओर आती है, हमें जागृत अवस्था में लाती है, तो बच्चे को अध्ययन अध्यापन के लिए, पढ़ाई के लिए, मेधा शक्ति के लिए, कंसंट्रेशन के लिए पूर्व दिशा की ओर सिर करके सोना चाहिए। किसको? बच्चे को। जब बच्चे से बड़े हो जाते हैं, यानी 18 साल के ऊपर हो जाते हैं, तो हमें दक्षिण की ओर सिर करके सोना चाहिए। दक्षिण की ओर बच्चा भी कर सकता है, लेकिन पढ़ाई के लिए, माइंड शार्पनेस के लिए पूर्व की ओर सिर करके सोना उसके लिए बढ़िया रहता है। वैसे भी पश्चिम की ओर सिर करेंगे, वैसे तो कोई मनाही नहीं है, पश्चिम की ओर सिर करके सो सकते हैं, कोई नुकसान भी नहीं है। लेकिन एक छोटा सा लॉजिक अगर मैं आपको बताऊं तो पूर्व की ओर सूरज उगते हैं, सूर्य देवता उगते हैं, पांव जो है उनकी तरफ नहीं होने चाहिए, ये एक चीज़ का ध्यान रखना। दूसरा, आपको जैसे मैंने बताया पृथ्वी हमारी ऐसे पूर्व की ओर घूम रही है, ऐसे चलती है, तो सिर इधर रहेगा, अगर इधर इधर पाँव रहेंगे तो इधर सिर रहेगा। सिर ऊंचा कभी भी सिर के शरीर के बैलेंस के से सिर ऊंचा नहीं होना चाहिए। अगर सिर शरीर के बैलेंस से ऊंचा होता है तो हमारे ब्लड का सर्कुलेशन माइंड में नहीं जाकर पैरों में जाता है। तो ये पश्चिम दिशा की ओर सिर करके जो व्यक्ति सोता है उनके लिए ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक नहीं होता। हालांकि कहीं मनाही नहीं है, लेकिन फिर भी एक लॉजिक की बात करें तो पश्चिम की ओर की बजाय आप दक्षिण की ओर और पूर्व की ओर सिर करके सो सकते हैं। ये आज एक सोने के तरीके पर हमने कुछ चर्चाएं की, आपको समझ में आई होगी। स्वास्थ्य का पहली पूंजी जो है स्वास्थ्य की, वो है अच्छी नींद, और अच्छी नींद सोने के तरीके से हम बहुत सुधार सकते हैं। तो दक्षिण की ओर सिर करके सोना शुरू कीजिए, आप देखिएगा कितना शानदार नींद आएगी और कितना बढ़िया आपको अच्छा फील होगा। ये हमारे शास्त्रोक्त भी है और हमारे परंपरागत तरीके से भी हम इसको उपयोग में लेते हैं। तो ये कुछ दिशा का कुछ ऐसा विचार आया, आप तक पहुंचाने का मैंने प्रयास किया है। मैं आशा करता हूं कि आपको पसंद आएगा। अब मेरे साथी घनश्याम के साथ मैं Dr.Manoj Yogacharya लेता हूं इजाज़त Trinetra TV के लिए। नमस्कार।